जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। दोस्तों, आज की है वीडियो एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण, इसे छोड़ा ही नहीं जा सकता। यानी वॉन हीले जो सिद्धांत है गणित में, ये एग्जाम में बहुत ही अच्छी तरीके से पूछा जाता है और आज आपको समोसे, चटनी, रोटी सब कुछ खिलाएंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा कंसंट्रेशन के साथ। वॉन हीले के कॉन्सेप्ट से पांच स्तर पूछे जाते हैं। यानी ये वॉन हीले है क्या, कहाँ का चैप्टर है? ये सीटेट में मैथमेटिक्स का चैप्टर है जो ज्यामिति से रिलेट करता है। तो पहला क्वेश्चन यही आ जाता है कि वॉन, वैन हीले जो है वो किससे संबंधित है? ज्यामिति से संबंधित है। अब हम आते हैं ये ज्यामिति क्या है, वैन हीले क्या है, क्या कहा है, या ऐसा कोई क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाए, एक समोसे को देखकर एक बच्चा उसे त्रिभुज कहता है, तो वैन हीले के ज्यामिति विकास के सिद्धांत के अनुसार कौन सा स्तर होगा। तो ये सब पढ़ने के बाद पांच मिनट में आपको सब समझा देते हैं। पांच मिनट की वीडियो आपके नाम। देखिए दोस्तों, कंसंट्रेशन के साथ वैन हीले ज्यामिति अधिगम में, यानी theory of Van Hiele, heading डालिएगा थ्योरी ऑफ वैन हीले। गणित शिक्षा वैन हीले मॉडल एक सिद्धांत का वर्णन करता है कि कैसे छात्र ज्यामिति सीख सकते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आसान भाषा में बता रहा हूं। वैन हीले है क्या? वैन हीले एक व्यक्ति जिन्होंने गणित शिक्षा के लिए बहुत कार्य किया है और ये, ये बताता है, ये थ्योरी यह बताती है कि एक छात्र है, स्टूडेंट है, वो कैसे जो है ज्योमेट्री को सीख सकता है। In mathematics education the Van Hiele model is a theory that describes how student learn geometry. मतलब किस तरीके से ज्यामिति को सीखा जा सकता है। तो कुल मिलाकर हमारा निचोड़ ये निकला कि वैन हीले एक गणितीय संक्रिया है जिसमें ज्यामिति पर फोकस किया जाता है कि how to learn geometry. Simple सी बात है। अब आते हैं वैन हीले, अ, से जो एग्जाम में फैक्ट आते हैं वहां से पूछता है तो बच्चा कंफ्यूज होता है। वैन हीले नीदरलैंड के जो है मैथमेटिशियन थे, याद रखिएगा। बालक ज्यामिति को किस तरह के तरह से सीख सकता है, इसके विभिन्न स्तरों को उन्होंने बताया है। अब ये, ये वाला फैक्ट एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। कहता कितने स्तर दिए हैं, चार दिए हैं, पांच दिए हैं, सात दिए हैं, जीरो दिए हैं, कितने दिए हैं। यानी Van Hiele was a mathematician from the Netherlands. How do children learn geometry? He has explained its various level. Various level का मतलब है कि विभिन्न स्तरों को इन्होंने वर्णन में जोड़ा है। अब इनके कितने स्तर हैं दोस्तों, अगर आप देखोगे तो इनके पांच स्तर हैं, यानी पांच स्तर हैं। अब आप कहोगे कि सर पांच स्तर हैं, लेकिन यहां पर तो चार ही दिख रहे हैं। तो यही दोस्तों बड़ा कंफ्यूजन बच्चों के अंदर पैदा करता है। जो वॉन हीले का पहला स्तर है वो स्तर जीरो कहलाया है। तो स्तर जीरो को कहा गया है चाक्षुषीकरण, जिसको विजुअलाइजेशन कहा गया।
स्तर टू को अगर हम देखें, यानी स्तर जो टू हो गया इस नंबर के हिसाब से उसको लेवल वन कहा गया है, जिसको स्तर वन कहा गया है, और उसको कहा जाता है विश्लेषण यानी एनालिसिस। तीन नंबर में स्तर दो आता है, तीन नंबर में स्तर दो आता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हो लेवल जीरो से शुरू हुआ है, एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, फिर चार होगा, यही तो हो गए पांच, है ना। अनौपचारिक, औपचारिक और दृढ़ता, ये है क्या, ये तमाशा क्या है, ये हम जानते हैं कि रोटी, समोसा और बिस्किट है क्या। देखिए दोस्तों, स्तर जीरो की अगर मैं बात करता हूं तो ये जो है चाक्षुषीकरण। स्तर जीरो को हम सही से पढ़ लें, इन चारों स्तर को, इन पांचों स्तर को अच्छे से हमें पढ़ लेना है। देखिएगा, स्तर जीरो में आता है चाक्षुषीकरण यानी विजुलाइजेशन। ये विजुलाइजेशन क्या है? विजुलाइजेशन में दोस्तों आपको याद रखना है कि छात्र अपनी उपस्थिति के आधार पर आकार का वर्णन कर सकते हैं। Student can describe shape of the basis of their appearance. मतलब अगर कोई चीज किसी बच्चे ने देखी, उसको अपने दिमाग में बस उसकी आकृति बना ली, उसको दिमाग में आकृति बना ली, अरे ऐसा कोई यहाँ पर आकृति होती है। जैसे किसी बच्चे ने जो है यहाँ पर गोला देख लिया तो वो हमेशा उसने याद कर लिया कि अरे इसको गोला कहा जाता है, इसको सर्किल कहा जाता है, ठीक है ना। अब वो अगली बार जब रोटी देखेगा तो वो कहेगा अरे ये तो सर्किल है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर अगर आप रेक्टेंगल की बात करोगे या आप स्क्वायर की बात करोगे, रेक्टेंगल या स्क्वायर की बात करोगे तो यहाँ पर आप देखिएगा तो यहाँ इस शेप को भी आप इसी तरीके से जोड़ोगे। अगर आप समोसा को देख लोगे तो अरे आपके दिमाग में आएगा ये त्रिभुज है ना, तो दिमाग में बैठा लेना है। तो त्रिभुज जो है देखने की बात अगर करें तो वो समोसे को भी त्रिभुज कहेगा और यहाँ पर गोले को भी कहेगा। जब भी कोई चीज़ अपने मानसिक चित्रण में बैठती है पहली बार में तो उसको चाक्षुषीकरण कहा जाता है, ठीक है ना। तो अपनी उपस्थिति के आधार पर अगर आकार का वर्णन करता है तो ये होता है चाक्षुषीकरण। चाक्षुषीकरण को और अच्छे से पढ़ लेते हैं कि इसमें बच्चे चीजों को सिर्फ जानते हैं। केवल अगर बच्चा सिर्फ जानता है कि ये क्या है, ये गोला है, ये क्या है, ये एक रेक्टेंगल है, ये क्या है, एक त्रिभुज है, केवल वो जानते हैं, उन्हें देखकर उनकी इमेज अगर अपने माइंड में बना ली तो यही चाक्षुषीकरण है। अब तो समझ में आ गया होगा। इसमें बच्चा आकृतियों की दिखावट के अनुसार उनको पहचान, उनका क्लासिफिकेशन कर पाता है। जैसे मैंने समोसा का उदाहरण लिया, जैसे मैंने रोटी का उदाहरण लिया, अगली बार वो जो है क्या देखेगा, अगली बार वो देखेगा सूर्य को, तो सूर्य को देखेगा तो वो कहेगा कि हाँ ये सर्किल है। दरवाजे को देखेगा तो हाँ ये क्या है, ये दोस्तों आपकी चौकोर कोई आकृति है, कोई रेक्टेंगल है, कोई दोस्तों स्क्वायर है। चलिए हम यहाँ पर हम दूसरे पॉइंट से बढ़ने से पहले मैं बता दूं, यहाँ पर एग्जाम्पल में देखिए, समोसे को देखकर त्रिभुज बताता है, रोटी को देखकर उसे गोल बताता है और बिस्कुट को देखकर बच्चा उसे आयत बताता है, यानी ये वाला, ठीक है। तो ये हमने चाक्षुषीकरण देख लिया। तो मतलब कुल मिलाकर ये निकला कि बच्चा अपने इमेज माइंड में जो बनाता है वही दोस्तों चाक्षुषीकरण होता है।
आगे हम स्तर वन पर बढ़ेंगे, स्तर ज़ीरो हमने पढ़ लिया। स्तर वन पर बढ़ेंगे तो उसको कहा जाता है विश्लेषण, यानी एनालिसिस। एनालिसिस में क्या है कि छात्र गुणों, क्या है, दो बार लिख गया, छात्र गुणों के आधार पर आकृतियों का वर्णन कर सकते हैं। Student can describe shapes on the basis of their properties. गुणों के आधार पर, यानी अगर गुणों की बात करी जाए कि त्रिभुज की मैं बात कर लूँ तो त्रिभुज में आप कहेंगे कि भैया इसमें तीन, एक लाइन खींची, दो लाइन खींची, तीन लाइन खींची, तो एक हो गया निर्माण, त्रिभुज का निर्माण हो गया, इसको त्रिभुज कहा गया। इसके अलग-अलग कोण होंगे। इसी तरीके से एक स्क्वायर हमने ले लिया। स्क्वायर के भैया क्या होते हैं, फोर जो होती हैं वो इक्वल, जो भी साइड होती हैं वो चारों साइड इक्वल होती हैं, ठीक है ना। चारों राइट एंगल की बात करें, यहाँ पर कोई एंगल इनका होगा, तो हर चीज को अलग-अलग तरीके से अगर कोई चीज वर्णन किया, देखिए पहले हमने अपने दिमाग में हमने फिगर बनाया कि हाँ एक कोई रेक्टेंगल, एक कोई सर्किल, एक कोई त्रिभुज, एक कोई ट्रायंगल होता है। अब इसके हम अलग-अलग पार्ट के बारे में जान रहे हैं, तो अलग-अलग पार्ट के बारे में जानने की हम क्षमता को कहा कहते हैं स्तर वन या विश्लेषण कहा जाता है। समझ में आया? पहले हमें यह पता था कि, कि हाँ ये एक आयत है, अब हमें यह पता है कि आयत के बारे में हमने हर चीज जाननी है, आयत के बारे में हमें हर चीज जाननी है। तो अलग-अलग तरीके से अगर वर्णन हम कर रहे हैं आकृतियों का, तो वो हमारा विश्लेषण कहलाता है। यह सीखने का एक तार्किक और वैज्ञानिक तरीका है। बच्चा वर्ग और आयत में अंतर करना शुरू कर देता है कि अरे ये वर्ग क्या अलग होता है, क्या आयत अलग होता है, इस तरीके से वो अंतर शुरू करता है, ये विश्लेषण है ना। तो विश्लेषण का मतलब ही होता है जब चीजों को अलग-अलग आप करके सीखते हैं। चलिए, स्तर वन आपने देखा, स्तर जीरो देखा, स्तर टू देखा। स्तर जीरो में क्या देखा आपने? केवल उस चीज का नाम जाना। स्तर वन में आपने देखा उस चीज को अलग-अलग भागों में ज्ञान प्राप्त किया, है ना। हमने रेक्टेंगल भी बताया, स्क्वायर भी बताया, आपको ट्रायंगल भी बताया। कोई भी चीज हो सकती है, सर्किल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अलग-अलग जब चीजें जानी तो हमने स्तर वन में, स्तर टू देखिए और हम आगे बढ़ते हैं, बच्चा बड़ा होता है। अनौपचारिक निगमन क्या होता है? इनफॉर्मल डेविएशन। छात्र में सक्षम आकृतियों के गुणों के बीच में संबंध को पहचानने की बात होती है, पहचानने का जो प्रॉपर्टीज होती है सक्षम होगा। मतलब अभी हम पिछला जो स्तर पढ़ के आए हैं वन विश्लेषण में, हमने कहा चीजों को अलग-अलग करके बच्चा सीखता है। अब कहता है कि उनके बीच में संबंध बनाता है, रिलेशन बनाता है, रिलेशन बनाता है। Student will able to recognise the relationship between properties of shape. जब रिलेशन बनाता है, पहचानता है चीजों को, तो हम उनको कहते हैं स्तर टू या अनौपचारिक निगमन। ये वेन हीले का स्तर टू है। जैसे एक स्क्वायर और रेक्टेंगल में बच्चा फर्क करता है और इसमें रिलेशन बनाता है, कहता है all square are rectangles but not all rectangles are square. समझ गए ना? तो इस तरीके से जो भी चीजें रिलेशन की बात करें, संबंध स्थापित करती हैं, तो वो हमारा स्तर टू कहलाता है। जैसे आप पियाजे और उसमें सिद्धांत में पढ़ते रहे ना, औपचारिक है ना, अमूर्त, मूर्त, इसी तरीके से यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा हो जाता है। यहाँ पहले आ जाता है अनौपचारिक और दूसरा आ जाता है औपचारिक। स्तर थ्री में देखिएगा औपचारिक आता है, कहता है इस स्तर में बच्चे विभिन्न प्रॉपर्टीज के बारे में लॉजिकली सोचना शुरू कर देते हैं। वे विभिन्न आकृतियों के मध्य संबंध बना सकते हैं एवं उन्हें सिद्ध, जब सिद्ध करने की बात आए, अब उच्च लेवल का बच्चा हो चुका है, रिलेशन भी बनाने लगे, सोचना भी शुरू कर दे, तर्क वितर्क भी शुरू कर दे और उन्हें वैज्ञानिक तरीके से सिद्ध भी कर दे। तो जब अपने अंतिम स्टेज पर पहुँच जाए, सिद्ध करने वाली स्टेज पर, तो हम कहते हैं कि औपचारिक निगमन फॉर्मल डेविएशन कहलाता है। और अंतिम स्तर है वैन हीले का दृढ़ता, रिगोर कहा जाता है इसको। दृढ़ता में क्या है कि छात्र ज्यामितीय परिणाम की तुलना करने में सक्षम होगा। लास्ट स्टेज क्या होती है, सारी चीजें पहले मानसिक चित्रण बनाया, अलग-अलग चीजों को जोड़ के तोड़ के सीखा, उनमें संबंध बनाया, उनको हमने सिद्ध किया। और दृढ़ता का मतलब है कि आप पूरी तरीके से जो ज्ञान है वो संतुलित अवस्था में आ चुका है। Student will able to compare geometrical result. अब वो अपने पूरी तरीके से पूरे क्षमता के साथ अपने माइंड में सेट कर चुका है चीजों को, पूरा कॉन्सेप्ट उसके माइंड में सेट हो चुका है। समझ में आया? तो ये थी समोसा और चटनी की कहानी। एनालिसिस में level one, deviation information, informal deviation में लेवल टू, फॉर्मल डेविएशन में तीन और रिगोर में चार। ये दोस्तों आपके होते हैं। चलिए हम चार क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में किसका नाम ज्यामिति विकास के एक मॉडल से जुड़ा है जो बच्चों की ज्यामिति तर्क के स्तरों का वर्णन करता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? वैन हीले हो जाएगा। दूसरा, निम्नलिखित में कौन सा वैन हीले के ज्यामिति तर्क के सिद्धांत का चरण स्तर नहीं है? दृश्यीकरण को कहते हैं विजुलाइजेशन। दृश्यीकरण विजुलाइजेशन को ही चाक्षुषीकरण भी कहते हैं, ये भी लिख लीजिएगा, चाक्षुषीकरण विजुलाइजेशन दृश्यीकरण एक ही चीज है। मूर्त संचालन, विश्लेषण या फिर हम कह सकते हैं स्वयं सिद्ध क्या है, अविगृहीत। बताइए आंसर क्या होगा? देखिए दोस्तों बहुत आसान है। अगर आप कहोगे, बहुत से बच्चे कहेंगे कि सर कंक्रीट भी नहीं है और एक्सियोमेटिक भी नहीं है। अरे यार इतना आसान क्वेश्चन है, मैंने आपसे क्या बोला? मैंने आपसे दोस्तों यही तो बोला, क्या है, मैंने आपसे यही बोला कि यहाँ पर आप टू नंबर ऑप्शंस में देखिएगा, क्या है, टू नंबर ऑप्शंस में देखिएगा मूर्त संचालन की बात हो रही है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मूर्त संचालन में ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि कंक्रीट ऑपरेशन की बात नहीं की गई है, स्वयं सिद्धि की तो बात की गई है, जिसको हमने कहा है जिसमें बच्चा सिद्ध करता है चीजों को। एक समोसे को देखकर एक बच्चा उसे त्रिभुज कहता है। वैन हीले के ज्यामिति विकास के सिद्धांत के अनुसार यह बच्चा कौन से विवेचन के स्तर पर आएगा? हमने दोस्तों ये पहले वीडियो में स्टार्ट करने से पहले इस क्वेश्चन को दिखाया था। आंसर विजुअलाइजेशन के तहत जाएगा, क्योंकि हमने आपको बताया समोसे को देखकर उसने त्रिभुज कहा। चाक्षुषीकरण के अंतर्गत स्तर जीरो में चला जाएगा, विजुअलाइजेशन होता है, उसने माइंड में अवधारणा बना ली।
वीडियो को लाइक कर लेना और GURUJI WORLD EXAM STUDY में आए हैं तो क्विक रिवीजन, स्मार्ट रिवीजन के लिए सब्सक्राइब कर लें। ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए हर बहन हर भाई। एक पांचवी कक्षा की छात्रा द्विमितीय आकृति को एक गुणों के आधार पर श्रेणियों में वर्गीकरण करती है। ज्यामिति विकास के वेन हीले सिद्धांत के अनुसार वह छात्रा ज्यामिति विवेचन के किस स्तर पर है? तो दोस्तों बहुत आसान है कि अगर पूछ रहा है अलग करती है, तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि अलग अलग करने की क्षमता को क्या अलग अलग करने की क्षमता को कहा जाता है विश्लेषण कहा जाता है, एनालिसिस कहा जाता है। जब कोई चीज के अलग अलग पार्ट आप देखकर उसको ज्ञान अपने माइंड में सेट करते हो। मुझे उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपके लिए चार चांद लगाने में सहायक होगी और आपको ये वेन हीले का सिद्धांत, ज्योमेट्रिकल प्रोसेस पूरा समझ में आ गया होगा। हम ये जानते हैं कि आप अपने मित्रों में ये GURUJI WORLD EXAM STUDY के बारे में जरूर बताएंगे। मिलियंस बच्चे यहाँ से सिलेक्शन लेकर जा चुके हैं। अगला नंबर सरकारी विद्यालय में आपका है, क्योंकि सरकारी नौकरी आपके घर में आनी चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।